अच्छे नौजवान जिने समाच के लिए कुछ कर गुजरने का विश्वास हो ऐसे लोगों की तलाश आज हमारा देश कर रहा है हमारे भारत देश का भविश्य आप ही के हातों में है आपके कदम दूसरों के लिए आदर्श बनने चाहिए आप नौजवान जो हासिल कर चुके हैं जो कर रहे हैं और जो करने वाले हैं ये देख कर हमारे इस कॉलेज को गर्व होगा जो कर रहे हैं आपके लिए प्रश ब्रश ब्रश बन्हाँ ब्रश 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 रहे इस रजेश हो चुका है ना जाने कितनी यादें टॉपर बनना देखा जाए तो बहुत सारी मल्टिनाशनल कंपनीज हमें यू सिलेक कर लें अच्छे लग रही है ये दौड लेकिन एक बात कहूं इस कॉलेज के बाहर एक ऐसी दुनिया है जो हमें हाथ पसारे बुला रही है फिर भी हमारे दिल में एक छोटा सा डर है अपने बच्पन का स्कूल उसके बाद 12 उसके बाद ग्राजुएशन पीजी ये सारी चीजें कब खत्म हो गई पता ही नहीं चला बाद में नौकरी, सालरी, बीवी और बच्चे उसके बाद उनकी पढ़ाई फिर उनकी शादी फिर उनके बच्चे देवील कीप गई राउंड राउंड और राउंड बट थैंक्स तो माइड जिन्होंने मुझे इस मैठ सर्कल से मुक्ति दिलाई मैंने मेरे डाड से एक साल की हॉलिड़े की बात की और वो जल्दी मान गये सो, बोइज और गर्ल्स, प्लीज गवा बिग राउंड अप्लॉस तो माइड थैंक्यू दाड इमाचलेशन अचलो जलते हैं तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? तुम क्या करना चाहते हो लाइफ में? मैं भी वही समझने पा रहा हूँ डाड. मतलब इतने साल से जो तुमने पढ़ाई की, तुम्हारे उपर जो हमने इतने पैसे खर्च किये, जो सब ने देखे, सब कुछ बरबाद हो गए. पढ़ाई का क्या है डाड? बिंग नॉलिजबल इस मौर इंपॉर्टन. तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? असाइनमेंट, मार्कशीट, प्रोजेक्ट रिपोर्ट, ये सारी चीज़ें एहमेत नहीं रगती आदमी की काबिलत पहचानने के लिए. वैसे ये आपको क्यों लगता है कि मैं जिन्दगी के इस रेस में नाकामियाब रहूँगा? ये सब क्या है बेटा, अगर अच्छी नौकरी मिलती है तो करो वर्न अपने बिजनिस पर ध्यान दो, पड़ पापा को परिशान मत करो. एक मिनट रुको तो, कार्तिक, तुम चाहते क्या हो? मुझे एक साल छोड़ दिजे डाड़, मैं ट्रैवल करना चाहता हूँ, नई नई चीजों को समझना चाहता हूँ, अपनी सोच और नौलेज को बढ़ाना चाहता हूँ डाड़, मेरी ताकत, मेरी कमजोरी, मेरी सोच, इन सब को अनिलाईज करना चाहता हूँ. झाल कर दो जास एफ दो? जाल के जाए, जाल को एम अजया दूए शेयर सेर एचरा, रुको रुको मेरा है सफर ये जहां साथ साथ है गरेद लिशारे रहे पास आजादी खेले है जान से रिष्क ले कोई कोई करे प्यार तो करे प्यार ही करे लिष्क करे लिए जान से बता है यह क्या बच्पना है छोटे बच्चों की तरह बाप बेटी दोनों एक से बढ़कर एक कुछ भी कहो नहीं मानेंगे यस मैं बच्च के लिए फीट चाहिए लिए दीदी यह कबुतर मेरे है इन्हें मैं पाल रही हूं यह मेरे है नहीं दीदी इसे मुझसे एक सर ने खरिद कर फ्रीडम कहकर उड़ा दिया अल्ला महर्वान फ्रीडम इंप्रेसिव तुम्हारा नाम क्या है शारुख शारुख अगली बार अगर वर सह मिले तो इन कबुतरों के तरफ से उन्हें थांक्स कहना ओके खीक है दीदी लुप है झाल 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 अगली बार मिलूँगा तब पूछ लूँगा सर लगा था फॉरें से अगर तू दारू की बोतल खोलेगा लेकिन तू दिल खोलके बैठा हुआ है और वैसे भी सारे कॉलेज, पब्स, थेटर और गार्डन सारी जगों पर ढूण लिया लेकिन कहीं पर कुछ पता नहीं अरे जिस लड़की की तलाश हम लोग कर रहे हैं उसकी कुछ तो जानकर ही होनी चाहिए बिल्कुल उसकी हंसी से मेरा दिल बड़े जोरों से धड़कने लगा उसकी आँखों को उसकी आँखों को देखकर मैं सारी जिन्दगी बिता सकता हूँ अरे उस लड़की को देखकर तो तूझ मैं कभी चाहग उठा है क्यों न तो एक अच्छी सी कवीटा लिख दे कवीता क्या मैं तो उसके लिए बुक लिखने वाला हूँ बुक लिखेगा मेरे लाइफ के इस जुर्णी का वो ही डेस्टिनेशन है मैंने तो फिक्स कर लिया है मेरी बुक का नाम है एक लैला के लिए अब यह लैला कौन है अरे वाई कीचड़ वाली लड़की चुप रहो अब इससे क्या हुआ ऐसा मू लड़का है मजदू बन कर क्यों खड़ा है अरे वो इसके दूर दर्शन प्रॉबलम है मतलब इंदू नाम की लड़की से यह दूर से प्यार कर बैठा है यह जाकर ना अपने प्यार काईजार कर सकता है और ना ही इसमें इतना दम है उस लड़की को अपने डैड से बहुत प्यार है डरता हूँ कि कईों मुझे डिजेक्ट ना कर दे यार ये भी कोई डरने की बात है बतावो कहा मेलेगी क्या कहा, अरीना इंस्टिट्यूट में जॉइन कर रही हो, अरे तो मेरे इंस्टिट्यूट में कर लो न, हम साथ रहेंगे, और वैसे भी वो काफी नस्दीख है, वो ही तो, ये ज़रा नस्दीख है, और यहां मुझे मेरा सब्जेक्ट मिलेगा, I think मेरे डार भी यही सजेस् मैंने डार को अभी मेसेज किया है, let's see, hello, सुनिये डार, मैंने आपको दो इस्टिट्यूट की डीटेल्स भेजी है, कौन सा जॉइन करूँ, कन्फियूजन में हूँ, एक सेकंड बेटा, एरिना इस दे बेस्ट, किस लिए तो पूछो, but why डार, first ये निरबाय है, और एरि जिक यू डारी, बाई, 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 लंदू, that's my dad, बीस रुबे का कोल्ट्रीग लेके सारा दिन यही बैठे रहते है, अरे, रही सुन, क्या हुआ, ओधिक वहाँ बैठी है, तुम यही रुको, मैं अभी आता हूँ, हाई लव यू है लो कौन हो तुम और ये क्या नियूसंस है ये नियूसंस नहीं है ये लवसंस है अच्छली कल शाम को मैंने आपको गनेश मंदिर में देखा था आप बहुत ब्यूटिफुल दिख रहे थी बालों में गजरा हाथों में चूडियां आप मेरे बगल से निकल कर चली गई अरे कई ये लाइन तो नहीं मार रहा भरोसा नहीं है उतना ही नहीं अच्छली प्यार तो एक ही मिनिट में हो गया था सिर्फ दिल से दिमाग तक इंफरमेशन जाने में थोड़ा वक्त लग गया यह तो सोच रही है मान तो नहीं जाएगी सच में फेस्बुक पर तो मैंने आपकी रिलेशन्शिप स्टेटस देखी वहां तो सिंगल लिखा हुआ है तुम्हारा नाम क्या है? आम कार्तिक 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 हे तुम बदू के फ्रेंड हो ना? मैंने तुम्हें कहीं देखा है नहीं नहीं कल शाम को आपको देखा तब मेरा जन्म हुआ मैंने तुम्हें मधू के बर्दे में देखा था मधू? कौन मधू? मैं तो बहुत सारे मधू को जानता हूँ वही चो इंद्रा नगर में रहता है अच्छा वो चिपकू मधू जुबान जरे संभाल कर मैं उसी मधू से प्यार करती हूँ ओ अच्छा इसका मतलब तुम उस मधू से प्यार करती हो अच्छा बताने है आजकल के लड़कियों को हो क्या गया है दिखने में खूबसूरत होने के बावजूद बंदर के हाथ फच जाती है ओके Soul क्या तुमने ये बात मधू को बताई है अरे नई अब तक नहीं बताया सूपर तुम भी मत बताना मैं भी नहीं बताउगा तुम्हारा नाम इंदू क्या ये उसका नाम भी नहीं जानता बिना जाने पहचाने प्यार करने हो गया लड़की किसी और को चाहती है यह जान कर भी देखो इंदू मुझे गुमा फिरा कर बात करने की आदत नहीं है तुम मेरे साथ दो महिने वक्त बिताओ अगर अच्छा लगा तो वो कंटिन्यू करते हैं नहीं तो वो मधू नाम का बंदर है यह तुमारे लिए यू मीन डेटिंग? ओ, हाँ, तुम ऐसा कह सकती हो वैसे भी अगर हमें अपनी कमपैटिबिलिटी जाननी है तो इसमें थोड़ा वक्त तो लगेगा ही सौरी कार्टिक, मैं मधू से ही प्यार करती हूँ विल्यू प्लीज लीज़ चल देखो इंदू बुज़र्गों ने कहा है कि चार को देखो, तीन को ट्राइ करो, दो के साथ भूमो और किसी एक के साथ सेटल हो जाओ नॉट बिग डील, गिव इट अ शॉट अगर प्यार किया है तो डरना क्या, सुनो इंदू, अब मधू से कह भी दो, चलो इंदू, अब अशरी साथ भी बोल दिया सौरी इंदू, तुम जैसे म्यूट लवर्ज को मिलाने के लिए मुझे इतना बड़ा ड्रामा करना पड़ा डोंट फिल बाड, फाइनली प्यार की जीत हुई, थाइंक यू करते, थोड़ी देर और रुखते तो पता चलता आगी हुआ क्या तुझे क्या करना है, वहाँ कोई फिल्म चल रही थी, जो तुझे उसका क्लाइमाक्स जानना है, कितना होट है ना, I like his guts मैं तो already उसे दिल अब दे भी चुकी हूँ, हाँ, देखो पहले मैंने ट्राइ किया था, दो महिने में तुम्हारी शादी है ना, क्यों, शादी से पहले डेट नहीं कर सकते, जिससे शादी कर रही हो, उसे डेट करो, हाँ, ये तो चीटिंग है, I just want to date him, तुम पागल हो ग इस संसार में कार्तिक से नफरत करने वाला कोई और भी है और वो मैं हूँ एक और देख, तेरा खेल तो मैं ही खत्म करूँगा, आज से तेरी परबादी शुरूँ, जब तक मैं तुझे अपने हाथों से मार ना लूँ, इस दुनिया को पता कैसे चलेगा मैं काउन हूँ बहुत बार पूछने की कोशिश की, कौन है ये लड़का सेर? जब तक मैं इसे देखता रहूँगा ना, तब तक मेरे अंदर की आग इसके लिए भड़कती रहेगे, 25 साल के दुश्मनी है तो ऐसे इसके उमरी 25 लग रही है जब से पैदा वाँ तब से मेरा दुश्मन है वो एक छोटा सा बच्चे आपका क्या बिगाड पाएगा भईया, कुछ भी बोल रहे हो अरे आऊ ना चंदू, इतनी देर क्यों लगा दी आज पहली बाद छोटू को देखने आया हूँ न, इसलिए नए कपड़े खरीदें मुझे थोड़ी देर होगी कार्तिक नाम है, अच्छी तरह से देख लो इसका शरीर गरम क्यों क्या इसे बुखार है बुखार नहीं का तो आपको हम बुला रहे है क्या हुआ? जीजाजी आपने मुझे बुला या? उसने सूसू नहीं किया, जरा उठा लेना उसे उस दिन फंक्शन में तुमने उसे गोध मेलिया उसके बाद आज तर उसने सूसू नहीं किया जरा ले लेना हाँ नंदू, तुम उससे जरा पक्रो, मुझे और भी बहुत काम है मैं काम खतम करके आउगी, हाँ उस दिन से मैं उसका डाइपर बन गया अरे चंदू ले लो नहीं से ठीक है ये अच्छा हुआ देख क्या रहे हो ले लो ना जाने जाना है क्या हुआ गया गया ए नदू ये क्या पेना है बच्चा डर जाएगा जा चेंज करके है जीजा जी को बुलाओं क्या जीजा जी से नहीं हमें आपसे का मुझसे मेरी एक समस्या है जनता की बस रक्षा हो काम अगर कुछ देवा हो हर पल इनकी सेवा हो मन में तुम्हारी भगती हो मुझसे कोई गरगलती हो तूड़के मुझ पेशकती हो बताओ आपके क्या परिशानी है मेरे बच्चे ने दो दिन से सुसू नहीं किया साब मेरे बच्चे ने भी सुसू नहीं की है उसे गोध में उठा लीजे न अच्छा शायद सुसू कर दे मैया तेरा क्या है सबका एक नंबर के लिए मेरा दो नमबर के लिए दो नमबर के लिए चूता मारूँ है तुझे चलने के लिए आते आप दुबई इसले भाकर आ गए क्योंकि उस लड़के ने आप पर सुसु किया था बात वो नहीं है मेरी जिन्दिकी की बहुत सारी चीजों में उसने उपमा लगा दिया एक बार में चुप चाप शीला की जवानी देख रहा था मामा जी मामा जी क्या बात है बेटा हटो ज़रा मुझे अंदर आना है अंदर बहुत बहुत है और पास आजाओ और पास आजाओ जिच चल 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 तो मैंने वहन की जवानी पकड़ा थी किया है यह एक्चुली मैंने रामली ना की फिल्म मांगी थे लेकिन उससे मुझे शीला की जवानी पकड़ा थी तो सोचा इसलिए देख लूँ मैं इसलिए देख रहे हो आगे बहुत अच्छे सीना आप दी देख लो क्या हुआ बेटा दूद नहीं पी रहे हो नहीं मैं नहीं पियूंगा लेकिन दूद पीने से शक्ति मिलती है यह किस ने कहा तुमसे इसे पीने से शक्ति मिलती है नंदो क्या हुआ अजीजा जी सबकी आखों में खून क्यों सवार है नहीं नहीं दी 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 उससे कुछ भी बात करो हमेश्य प्रब्लम होती थी मामा मां मा क्या हुआ बेटा हम बाहर केलने जा रहे हैं हां तो मुझसे क्यूं क्या रहा है मैंने सूचा जाने पहले एक बार आपको बता दूए ठीक है जा आज तक वो मुझसे बोले बगर कहीं ने गए है ममीची मुझे घबराद हो रही है मुझे पता है बहुत नहीं बच्छों में इसा क्यों किया तर्तिक पितर कहों गए थे तो हमाँ गए थे ये गाओ जाने वाली बस में मिले पूछा तो बताया घर में बताकर आए है एए किसको बता कर गए थे मामा को बोला था सुनो तिमसे बोला था नहीं जी जाजी इसने तो बोला कि मैं बाहर खेलने जा रहा हूँ पर ये नहीं कहा था कि एक गाउ जाने वाली बस में चला जाएगा तुझ में हटकल है कि नहीं छोड़े बचे को इस तरह के छोड़ता है इस वागल को इसलिए सोका इसलिए सोचा एक साल के लिए कहीं दूर चला जाओं आप तो एक साल के लिए आये थे फिर पंदरा सालों से याई क्यों है मुझे भी नहीं पता है जब एग्रिमेंट साइन किया तो उस पर सिर्फ एक साल लिखा हुआ था पर उस शेख न एक के बगल में पांच लागे दिदी उस दिन उन कबूतरों को उड़ाने वाले सर में ले थे मैंने उनको बताया कि आप उने पाल रही है वो पूछ रहे थे उनका नाम क्या रखाया आपने कबूतरों के नाम हम नाइस थाट आप शर्माती हैं तो बहुत अच्छे लगती है अगर कम शर्माओगी तो और अच्छा लगेगा आपका ये ओपनेस मुझे अच्छा लगा इतने सालों से आप मुझे क्यों नहीं मिले कार्टेक डेस्टिनी मेरी दो महिने बाद शादी है पर मैं तुम्हें डेट करना चाहती हूँ उस दिन आप अपनी दोस्ते कह रहे थे चार को देखो और तीन को ट्राइ करो शीला वो सब एक ड्रामा था अच्छली मेरा दोस्त उस लड़की से प्यार करता है उन दोनों को मिलाने के लिए मैंने बस एक रिवर्स गेम खेला और कुछ नहीं प्यार जिंदगी में सिर्फ एक ही बार होता है और वो भी सिर्फ एक के साथ ही तुम मेरे साथ दो महिने बिताना चाहती हो है न? दो महिने नहीं पूरी जिंदगी बताऊँगा पर एक दोस्त की तरह तुम किसी से प्यार करते हो क्या? हाँ थोड़ा थोड़ा पर ये तो उससे भी नहीं पता खैर मेरी छोड़ो तुम अपने सुनाओ हलो तुम कहा हो मैं कबसे वेट कर रही हूँ? पर तुम हो कहा? फर्स फ्लोर पर लो आ गई यहां हो तुम शीला कहा है? हाँ उसने जो करना था वो कर लिया है क्या क्या? कल उसने उस लड़के को फ्रेंड रिक्वेस्ट बेज़ी थी ना? आज उससे मिलने गई है चलो दिखाती हूँ फोर रही देखो ओके, नाइस पिक्चर जरा नीचे फेस्बुक रिक्वेस्ट पे डेट पे आ गया ची, स्माइल देखो दोरक ऐसे चिपके हुआ है, सेल्फी ले रही है दोनों के दोनों ही बेशरम है चलो यहां से अब चलो भी ओ, कार्टेक अच्छली मेरे दोस्त मेरा इंतजार कर रहे होगे ओ, फाइन, शूँ I will leave now सी यो, बाई ओके, बाई एक्स्क्यूज मे अरे, शीला फोन कर रही है, क्या कहूं उससे उससे कह दो कि हम कही बाहर है मेरा तो उससे देखने का भी मन नहीं कर रहा हलो, हे, कहां हो वो, हम कार सर्विस सेंटर में है ओ, अच्छा ओकी, तो मैं पालर जाकर आती हूँ ओके, बाई वो कहरी, वो पालर जा रही है सिकहो, डूब मरे है Zusammen पालर याम है पालर एर ईथ感 रर चालर जाकर रा έχ़तास आडर इते है अच्छे प्से बतानी कहां गई हैपी फ्रीडम डे अच्छे अच्छे आपने पहले ही दे दिया थाइंक यू बाई बाई अच्छे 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 आपका फोन नंबर चाहिए जिन कभुतरों को दिदी पाल रही है वो आपका नंबर मांग रही है उन्होंने उनकभुतरों का नाम लैला मजनू रखा है लैला मजनू इंट्रेस्टिंग पर मैं पहले से एक लड़की से प्यार करता हूँ फोन नंबर की कोई ज़रूरत नहीं लैला मजनू को अच्छे से देखने के लिए कहना वो सर आपको नंबर देना नहीं चाहते है उन्होंने कहा कि वो किसी और से प्यार करते है लव के लिए नंबर नहीं मांगा था मुझे कोई जरूरत नहीं अगली बार कह देना उनसे एसे भी लोग हैं किसी और से पहले से प्यार करता है इसलिए अपना नंबर नहीं देना चाहता हूँ मुझे लड़की ने तुझे लेखा नहीं कि तुछ पे इंप्रेसों के डेट पे चलिया तिया बात क्या है ईसी कोई बात मी है यह तो भी ना आप्र य। अब इप्र ढूण रहा है क्या याठ एरे एरे ट्राफिक एह ओह ओह सरे आयailed कि कार्टिक अ कार्टिक कि एमिर कि कार रहście हेलो अपने घर वालो का नंबर बताओ हलो हलो अपने घर वालो का नंबर बताओ नाइन नाइन फोर नाइन जीरो वन डबल टू थ्री अरे ये क्या लगता है आपने अपना नंबर दे दिया आई लव यो अरे कार्तिक तो इसे भागा क्यों और ये सब क्या है कार्तिक भागा लोगा है कि तुझे अरे तुझे अरे लड़की दिखाए देती है पहले होस्पिटेल चल चल शुनिए ये शृट आपको जिस लड़की ने दी वो कहां गई जल्दी बताईए वर्दा मेरी मौत का कारण आप होंगे ये क्या पागल जैसी बाते कर रहा है वहाँ पड़ती है और मैं भी वहीं काम करता हूं थैंक यू वेरी मच थैंक यू ये सब क्या है कर रहा है क्या चलो जल्दी हॉस्पिटल चलते हैं हाच चल फॉर्टी एट इस चुनि कहा है फैशन जो है इसे नहीं इसके बाप को सीधा करना होगा तब जाके सही रास्ते पर आएगी इस लड़की को ज़रा भी कॉमन सेंस नहीं है क्या इस तरह रास्ते के बीच में मुझे आई लव यू कह दिया क्या गर रहा है कार्तिक अगर ये पट्टी मेरे बाप ने देख ली तो मेरी खेर नहीं उनसे बात करके कुछ मैनेज करें क्या ज्यादा ओवराक्टिंग मत करो मेरे साथ चलो बिनाय कॉंस्ट्रक्शन कुमाल बिजवा दिया जी हाँ सर वो आपसे कला के मीटिंग कर लेग क्या हुआ तूमारे हाट में चोट कैसी नहीं माम ज्यादा बड़ी चोट नहीं है बस चोटी सी चोट है वो बाइक S He Afast किड़ो गए और ये गिर गया तुम हर वक्त इसके साथ रहते हो लेकिन तुम्हें चोट नहीं लगी वो क्या है इस बर मैं साथ में नहीं था है पार भेजना ही टेंशन से कम नहीं है हे, क्या हुआ देखा तुमने, इससे बुरी तरह से चोट लगी है डॉक्टर को फोन करो जोड़ियो ना मॉम, चोटी सी चोट है, घबरानी की ज़रूरत नहीं है दीदी, कुछ तो कहो इतनी बड़ी चोट लगी है, कह रहा है, चोटी-चोटे आपने गैस पर कुछ रखा है, पहले वो जाकर देखा है जाती हूँ, जाए जल्दी जाए पकड़ो, सुनो, अगली बार मेरे बेटे को खरो चाहिना, तु तु तुम्हारी टांग तोड़ दूगी समझे कार्दिक, तुम संभल का ड्राइव क्यों नहीं करते तुम भी ना दीदी, ये सब भी क्या चोटे है असली चोट तो मुझे यहां लगी है सच में, तो बताया क्यों नहीं, डॉक्टर नहीं क्या कहा दीदी, ये तुम्हें भी उल्लू बना रहा है, इसे तो चोट बहुत पहले ही लगी है आज उसी लड़की को ट्राफिक सिगनल पर देखा और आई लोवी बोलने के लिए दोड़ा था इतने में कार सामने से आगई और साप बाइक पर सिकिर पड़े ट्राफिक में संभल कर चलाना चाहिए न बात वो नहीं है दीदी, उसकी वो प्यारी सी आँख हैं, उसका क्यूट सा नोज और उसके नाजुक से हाथ और हाँ दीदी, उसकी वो प्यारी बातें, ना मुझे उसके सिवा कुछ दिखाई दिया, ना कुछ सुनाई दिया मैं सिर्फ उसे ही देखता रहा इतनी अच्छी लगी क्या वो लड़की? स्वर्क में घूम रही अब सराइब भी उसके सामने कुछ नहीं अब इसके आगे और क्या कहूँ? यह लड़की ने क्या कहा? दूसरी लड़कियों की तरह बिना कुछ कहे, चुप चाप चली गई कुछ नहीं कहा, इसका मतलब उसे मेरा यह प्रपोजल पसंद है कल से नए टेकनीक से उसे अप्रोच करूँगा मेरे डान हमेशा मुझे सपोर्ट करते हैं ओके दास वाए हम लग्की या, I know that क्या हुआ? यह वही लड़का है जिसने मुझे I love you कहा था कल रास्ते पर प्रपोज किया और आज देखो मेरी क्लास में चला आया राजू? जी मैडम ब्लू शेट में लड़का कौन है? बहुत स्मार्ट है ना? शेट आप न्यू एडमिशन है आज ही दॉन किया है तुम्हारे लिए नहीं आया होगा I'm sure मेरे लिए ही आया है ठीक है ऐसे समझते हैं अगर वो तुम्हें बार बार देख रहा होगा ना तो समझ ले ना वो तुम्हारे लिए है चलो अंदर चलते है मुझे देखा तक नहीं Good morning students Good morning sir Today we will discuss about support intercalation method In this method we will see how statistical quality control refers to the use of statistical methods In the monitoring and maintaining of the quality of products and services I behave कर रहा है जैसे पहले कभी देखा है नहीं रफ़र्ट वेस एक्सप्टेंस सेंप्ल चैन बी यूस्ट वैने डिसिशन नंदू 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 किसे देख रही हूँ मैं उसे नहीं देख रही हूँ सब वाट वाट हैपन नंदू वो तुमें देखता है या नहीं देखता है उसे क्या फर्क पड़ता है वो धू वो एक मनिपिलेटर है समझी तू ये किस से बाग कर रही है बाता नहीं मेरा स्कार्फ वापस करो आपका स्कार्फ मेरे पास कैसे आया जब आक्सिडेंट हुआ था तब मैंने बांधा था याद है याद तो है पर उस दिन मैंने कुछ और भी कहा था वो याद नहीं लुक मिस्टर आप जैसा समझ रहे मैं वैसी लड़की नहीं हूँ ओ माइ गॉड जो मैं सोच रहा हूँ वो आपको कैसे बता चल रहा है मेरे दिल में और क्या है बताईए अरे मुझे क्या पता ठीक है मत बताईए पर ये तो बताईए मुझे आप बार बार देख क्यों रही है देख रहे थी कि आप मुझे देख रहे हैं नहीं सो आप ये तो मानती है कि आप मुझे देख रही थी आप से ये मैंने कब कहा आप मुझे बार बार देख रही हैं इसका मतलब ये हुआ कि आप मुझे पर लाइन मार रही है अब मैं कंफ्यूज हो गई देखा आपने कितनी आसानी से हार मान ले क्यों देखो सॉरी देखिए आपसे relationship तो दूर की बात है आप ये cheap tricks क्यों play कर रहे हैं ये बात मैं अच्छी तरह जानती हो मेरे सारे relationships मेरे dad decide करते हैं he is the final decision maker वही मेरे friend, philosopher और guide है I don't want my scarf ये क्या अपनी आखें छुपाने के लिए काला चश्मा पहन करें बिल्कुल ठीक नहीं style है मा और ये आओ नंदू, एक दिब सही मौके पर आई हो आप लोग क्या कर रहे हैं तुम्हारे लिए digital swimwear का इंतजाम किया है मतलब? मतलब ये बेटा कि तुम्हारे लिए लड़का ढून रहे है पहले round का elimination अभी शुरू हुआ है आओ, तुम भी इसमें से decide कर लो आप ही decide कर लीजे, मैं क्या देखू? तुम्हारे मन में कोई है तो बता दो बेटा हम उसे okay कर देंगे हाँ नंदू, तुमसे पूछना ही भूल गए तुम्हारे पसंद का कोई हो तो बता दो हमें कोई भी इतराज नहीं है मेरी तरफ क्या देख रहे है, मुझे कोई इतराज नहीं होगा है न मा? तुम मुझसे क्यों पूछ रहे हो, अगर उसे कोई अच्छा लगता है तो हमें कोई हर्द नहीं है मुझे भी okay कि झालो नहीं रुके साफ में खाएंगे और आप नहीं मुझे भूक नहीं चलो चलो बच्चों आज बू आ के साथ हम भी खाएंगे कि अ tääग कि अजय को कि अधिक की अधिक ज़ेजिय को बहुत स्पेशल है आप अधे बता बता रहें एक मिनिट रखो बताता हूं फ्रेंड्स इस सेलिब्रेशन का रीजन है कि मैं एक लड़के से प्यार करता हूँ और हाँ मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ वो बार-बार मुझे घूरती रहती है इसका मतलब हुआ वो भी मुझसे प्यार करती है वैसे वो लड़की कौन है? क्या, वो हमारी क्लास में है? आहा है देखो कार्तिक, मैं उस दिन यू ही देख रही थी मेरा अल्रेड़ी एक बॉइफ्रेंड है वो लड़की तुम नहीं हो अच्छा तो कौन है वो लड़की? उस लड़की का नाम है उस लड़की का मैं अपनी गल्फरेंड के बारे में बात कर रहा हूँ तो आप बीच में क्यों बोल रही है उसे कितना बुरा लग रहा होगा मैंने सही कहा ना दोस्तों और वैसे अगर आप किसी से प्यार करती हैं तो आप भी बता सकती है आपके बॉइफरेंड को बुरा तो नहीं लगेगा मेरा कोई बॉइफरेंड नहीं है इसका मतलब किसी ने आपको आज तक प्रपोज भी नहीं किया ना मुझे किसी ने प्रपोज किया ना मैंने कभी किसी को किया 23 years young, good looking, sensitive, healthy आप बिलकुल innocent लग रही है नहीं इसका मतलब आप में कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर है एक बार ज़रा चेक अप करा लीजिए फिर अगर कोई प्रपोज करेगा तो आप भी मेरी तरहा स्वीट्स बाट कर celebrate कर सकती है मुझे प्रॉब्लम है हलो हलो श्रीनू तुमने आज तक मुझे I love you क्यों नहीं कहा नंदू तुमने मुझे आज तक I love you क्यों नहीं कहा एक्चली मुझे लेकर तुमारी ये उपिनियन है मुझे पता ही नहीं था नंदू तुम्हें लेकर मेरे कोई उपिनियन नहीं है गीता को प्रुपोस किया, उन सबसे अच्छी तो दिखने में मैं हूँ ना, फिर मुझे क्यों नहीं प्रुपोस किया? तुम ये कहोगी ये तुम मुझे पता ही नहीं था, थांक्स नंदू, थांक्यू वेरी मच्छ मैंने तुम्हें येस कब कहा, अगर तुम प्रुपोस करोगे तुम्हें रिज़ेक्ट करने वाली थी, करोगे प्रुपोस? यह हाँ नंदू, अरे सब ही तुम्हें रिस्पेक्ट की नजर से देखते हैं तुम सब के साथ फ्रेंडली रहती हो, तभी तो तुम्हें कोई प्रपोज नहीं करता और तुम्हें प्रपोज करने वाला देखना कोई खास ही होगा ओके, थैंक यू उसे फोन करके बताऊं? मैं भी ना अगर आपको किसी ने प्रपोज नहीं किया तो तो आप में कोई प्रॉब्लम है मैंने ये कहने के लिए फोन किया है, कि मुझे में कोई प्रॉब्लम नहीं है मैं स्वेट फॉवर हूँ, इसलिए सब मेरी रिस्पेक्ट करते हैं और इसका मुझे अभिमान है, समझे तुम? समझ गया क्या समझ गया? मेरा फोन नंबर सेव करके रखाया, ये समझ गया तुम अभी मेरे बारे में सोच रही हो, ये समझ गया जल्दी ही तुम मुझे I love you कहने वाली हो, ये भी समझ गया नंदू, तुम में कोई प्रॉब्लम नहीं है तुम्हारे मन में सिर्फ मैं हूँ गुड मॉर्निंग डाड गुड मॉर्निंग, बैठो कैसा चल रहा है हॉलिड़ी? कूल कितने दिन बचे? और दो महीने है ना डाड उसके बाद कार्तिक लाइफ में प्लैनिंग होनी चाहिए उसके लिए responsible होना ज़रूरी है जो तुम में बिल्कुल नहीं है ये सच है तुम्हे जिम्मेदारियों का एहसास दिलाने के लिए हमने तुम्हारी शादी तै कर दी है क्या डाड आपने बिना मुझसे पूछे? वो लड़की हम सबको पसंद है और उसी से तुम्हारी शादी होगी डाड पर डाड मैं किसी को चाहता हूँ अगर उसकी फोटो देखनी है तो उसकी फोटो तुम्हारी दीदी के पास है देख लो दीदी क्या हुआ? लड़की की फोटो दिखाओ तुम्हे? क्या दीदी, तुम भी ना मैंने तुमसे कहा ना कि मैं एक लड़की से प्यार करता हूँ पर वो तुमसे प्यार करती है या नही यह पता नहीं है न अच्छा तो मैं किसी और से शादी कर लूँ मैं यह नहीं करने वाला यह बात तुम पापा से क्यों नहीं करते वो कहां सुनने वाले हैं विलन की तरह धमकी देकर चले गए ठीक है लेकिन इस लड़की की फोटो तो देख लो यह भी बहुत अच्छी है श हुआ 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 है नंदू नंदू मैं तुमसे कुछ बात करने आया हूँ तुमसे एक जरूरी बात करनी है बोलो एक्चुली जब फर्स टाइम मैंने तुम्हें देखा सॉरी यह कहना था क्या अब चलती हूँ लेकिन नंदू नंदू जिस तरह से मैंने तुम्हें अप्रोच किया वो गलत था पर पहले फोन पर बात कर लो वन सेकंड आम वेरी सॉरी जस्ट वन सेकंड है क्या हुआ हे नंदू चलो क्लास में चलते हैं अभी नहीं वो बहुत देर से मुझसे कुछ कहने की कोशिश कर रहा है उसे जो कहना है वो सुनकर यह मैटा हमेशा के लिए क्लोस कर दूँगी नहीं तो यह रोज मुझे तंग करेगा हे वो चला गया कैसा लड़का है मैन उसी नहीं है इसे मैं यह फ्लास छोड़कर उसके लिए खड़ी हूँ और वो मुझे बिना बता ही चला गया बता कर भी नहीं गया कि कहां जा रहा है हाँ रूड शट आप हाँ ह 생साँ १र रहाँ हाँ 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 है वें चल दिए चलन याइई बागे काँ इदर आओ देख देक इसमे कितना कि लो से पगड़ो आरे नहीं का रहतिक देख यह देख रहे थी कह देख हुए अधे कुझ होँए यह लोग थेका न यहाँ यह सारे मधु के लिए इंदु और में प्यार करते हैं ये बात उसके डैट को अच्छी नहीं लगी इसलिए इसलिए क्या गुंडों को भीजा तुम्हें मारने के लिए अरे इसलिए तो वो लोग प्यार के दुश्मन कहलाते हैं सुनो क्या इंदु तुम्हारे लिए सब छोड़कर आएगी एक SMS का मेरी पिताजी इसी ने हम सब को मा रहा था बाई अंकल एक्चली मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा All the best इस खेजिए लिए वी वोज़ूंगा धुम्हें विए कॉया जाओ काॉऌन कर दो एक है एक है चंदू हमारे चंदू है यह तो हमारे चंदू मामा है अब तक तुमने अपनी बेवकूफ्या कम नहीं की बताते दू सही कि मैं आ रहा हूं क्या बताओं दीदी आपकी शक्राइब के लगता है कि आप अब तक बावा आदम के जमाने में इंटरनेट और फेस्ब पर नहीं पढ़ लिया करो इंडिया में इतनी लेट पेपर आता है जब कि हमारे दुबाई में कल का पेपर आज डाल देते हैं उसमें क्या लिखाए ज़रा पढ़ लो पढ़ के देखो तो यह सब तुमारे close friends है इंडिया में कोई दूसरों की publicity नहीं करता सबका खुद करने पड़ती है कौन है अंकल नहीं बेटा यह दादाजी है दादाजी शादी नहीं है और दादाजी बरा दिया मैं चला अब उधावी अंदर आ जाओ चंदू सुनो चंदू का सामान उपर रखवा दो ठीक है मॉम पर मॉम उपर का कमरा साथ नहीं है इस रूम में रखवा दो नया घर अच्छा है मॉम ये इतनी भायानक शकल वाला इंसान हमारे घर पर क्या कर रहा है तुम्हारे चंदू मामा है जब तुम छोटे थे तो तुम इनकी दूद में ये काउन से गिनिस बुक रिकॉर्ड की बात है क्यों मेटे बाहर गया तो अपने मामा कोई भूल गया अरे आपको कैसे भूल सकता हूं मामा जी वैसे आप कहाँ चले गए थे बचपन में जब मैं आपके लिए रो रहा था तो आप कहीं भाग गया ऐसा माम ने बताया वो सब छोड़ क्या कर रहा है ज़का मामा जी कुछ नहीं करते हैं सिर्फ हॉलेडे मना रहे हैं दुबाई में इसे मुफलिस काखोफलिस कहते हैं मतलब मतलब देखारी में घूमना ऐसी कोई बात नहीं है मामा जी एक बुक लिख रहे हैं ये बुक लिख रहा है बुक लिख के कौन सा हिती हस रच देगा लफंगा था जी आजी आपने इसे खुले सांट के तरह क्यों छोड़ दिया बोल रहा है ये बुक लिख रहा है आज की जनरेशन कभी नहीं सुधरने वाली है लगता है पापा गुस्से में माम मैं बाहर जा रहा हूँ कहा जाना है इस वक बेटा बस ऐसे ही बाहर जाना है तो यहां वहां क्या देख रहा है जो भी बात कहने है सीधा सीधा बोलना तुम पहले अपने बखरे जैसे दाड़ी निकालो उसके बाद बाद करो ये क्या शर्मा अंकल के फंक्शन में आने वाले थे ना तुम मैं नहीं आने वाला मुझसे ये सब नहीं होगा क्यों? किसी को टाइम दे रखा है क्या? जी जाजी देखो ये कैसे बेहेव कर रहा? तुम्हें आना होगा मैंने वदा किया है हम सब आएंगे ठीक है डाड और आपने अपना ब्लीजर कहा है? अरे कबर्ड में होगा ना आज से तुम्हारा काउंटडाउन शुरू कुछ पी नहीं दिखाई देगा सिवाए मेरे वेल्कम स्रॉप वेल्कम आडम अरे हाई दोस्तों क्यासे हो तुम सब कार्तिक जरा डिसेंसी से पेश हो चिल्ला क्यों रहे सारी डाड वो मेरे दोस्त है तुम जरा दादाजी के साथ रहो नहीं तो अपनी बातों से मुझे बोर करेंगे हाई कैसे हो कैसे है बाबी जी बिल्कुल ठीक है भाई साब कब तक दूसरों की शादियों में जाते रहेंगे अपने बेटे की शादी की बारे में कुछ सोची है अगले संदे हम लड़की देखने जाने वाले है यहीं इसी शहर में ओ यहीं पर है कौन है कृष्णा इंडस्ट्री के रामप्रसाद कृष्णा इंडस्ट्री के रामप्रसाद मतलब कनेक्ट स्टेशन कंपनी के ओनर आप उन्हें पहले से जानते हैं यह रिष्टा मैरेज बीरों से आया है इसे लिए मिलना चाहते बहुत यह अच्छा परिवार है सच में इन फैक्ट वो भी अपने परिवार के साथ इस रिसेप्शन में आने वाले है तुम्हें मिलवाता हूँ साब को जरा आराम से बिटाओ अरे प्रसाद संटिको तुमारे घर जो लड़की देखने आने वाले हैं तुम्हें कैसे पता अरे वो भी यहां आये हुए हैं चलो मैं तुम्हें मिलवाता हूँ वैसे कहना पड़ेगा बहुत अच्छा परिवार है बहुत रिस्पेक्टफुल फैमिली है मैं इने बहुत पहले से जानता हूँ सुनो चंद्रकान यही है राम प्रसाजी जिनके बारे में तुमने कहा हूँ नमस्ते मैं वाइफ नमस्ते आप बैटकर बात करिये मैं आका मेरी बेटी नंदना नमस्ते आंटी नमस्ते अंकल कार्तिक के लिए इतने खुबसूरत लड़की इस रिष्टे को तो बिकार में होगा कहां हे वो लड़की बिलकुल गुडिया दिखती है क्या आपका बेटा नहीं आया वो यहीं कहीं होगा बेटा जरह देखो तो मामा कहा है क्या हुआ बेटा चुप क्यों बैटी हो समल कर कोई बात नहीं बेटा जाओ ना फैंक यू आंटी लगता है शर्मारी रहे है नंदू एक बिन रखो मैं आया कोई तुम्हें देखने आने वाला है क्या है अलो आप कौन यह मेरी दोस्त है हम एक दूसरे को जानते हैं आप जा सकती है बाबाए फिर में लगता है करदे में यहां क्या कर रहुए वो एक प्र कर दो कि में तूसरे बेडर हूं जरा मैं जो कह रही हो समझ क्यों एक बार मिला तो मामा जी आप तो सूपर हो अब तक शादी की बात नहीं हुई और वुडबी बीच में आ गया उसके तुम्हें नहीं मैं उससे प्यार करता हूं लेकिन वो कह रही है कोई वुडबी फैमिली से मिल रही है ज़रूर ड्रामा कर रही होगी मामा ना जी बुला रहे है चलो रुको ज़रा कहा ना जी बुला रहे है चलो यह शादी तो रुकवानी ही पड़ेगी आउ कार्टी यह राम प्रसाद जी हलो अंकल नाइस टू मीट यू शुक्र है बताया ने कि शादी का रिष्टा है बैठो बेटा हलो हलो नंदू तुम कहा हो यही फ्रेंट्स के साथ यहां तुम्हारा हीरो आया है अच्छा है ना एकदम सूपर है जल्दी आजाओ आती हूँ अगर यह लड़की कार्टिक कम मिल गई तो मैं उसकी खुशी नहीं देख पाऊंगा कुछ तो करना होगा हलो जिस लड़के से तुम बात कर रही थी न वो तुम्हें फॉलो कर रहा है हाँ वो कार्टिक के से तुम्हें फॉलो करा देखो अगर कार्टिक को मेरी फैमिली ने देख लिया तो सारा काम बिगड़ जाएगा अब यह वहाँ जाना ठीक नहीं पता नहीं कहां कही होगी कोई वेट कर रहा है क्या कोई बात नहीं जाओ तुम्हें बाई अंकल मैंने उसे उसी तरफ देखा था पर कहां हलो लड़की की फैमिली पापा को बहुत अच्छे लगी सच में चली आओ आ रही हूँ ओके प्रेंट्स से बात करे थी इसी तरफ गई मामा तुमने ठीक से तो देखा ना एक काम करो तुम इस तरफ देखो मैं इस तरफ देखता हूँ ठीक है ठीक है जल्दी देखो आओ बेटा बैठो फेंस चली गई क्या जल्दी जाओ और मामा को बुलाओ जाओ ठीक है मम्मी जाता हूँ मामा ममी बुला रहे हैं चलिए तो फिर मिलते हैं उसे जरूर तुम्हें देखकर डाउट आ गया होगा अरे क्या हुआ मामा कहा है उन्होंने कहा आ रहे है काते लगता है वो चली गए तो हम भी चले क्या ठीक है चलो दिदी आपने बुलाया था खाना खाने के लिए भिश करना है ना सब साथ रहेंगे तो अच्छा रहेंगा चलो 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 काते का गिरावा चेहरा देखके मेरा पेट पहले ही भर गया माम माम कहा हो जल्दी आ रही हूँ चलो मत जल्दी करो मूरत निकल जाएगा कितना टेंशन कर रहे हो तोमी स्टॉप ये सब तैयार हो के जाक आ रहे हैं लड़की देखने जा रहे है तोमी प्यार के लिए लोगों ने कितनी लड़ाई या लड़ी खुर्बानियां तक देदी और तुमने क्या किया मैंने क्या किया प्यार करते हो किसी और से और लड़की देखने जा रहे हो कोई और अच्छा लड़की देखने और मैं impossible मैंने जाने वाला सही का भांजे बिल्कु सही जा रहे हो मैं भी देखता हूं तुम्हें आसे कौन ले जाता है एक आर्तिक जल्दी चलो मैंने आऊँगा और नहीं यह आएगा आपका आना ज़रूरी नहीं है लेकिन कार्तिक चाहिए दीदी मैं आपसे पहले ही कह चुगा हूं मैं किसी और से प्यार करता हूं इसलिए उस लड़की क देखने का सवाल ही पैदा नहीं होता एक बार उस लड़की की फोटो तो देख ले मैंने देख लिए मुझे पसंद नहीं मामा जी पसंद आपको नहीं उससे आनी चाहिए यह डिसीजन मेरा नहीं है बच्चे इसका है क्यों सही का हूं है कातिक तुमने लड़की की फोटो देखी नहीं है ना एक बार लड़की की फोटो देख कर खो कि लड़की पसंद नहीं आई अगर फोटो देख ली तुकर बढ़ हो जाएगी सुनो सुनो मैं दिखाता हूं मुझे दो ना देखो मामा जी कितनी खुबसूरत है पर यह की समझता नहीं है यह लड़की कैसी है आवरेज है देखो तुमने यह लड़की कही थी ना आवरेज कहा तुमने यह बहुत खुबसूरत है हम सभी को बहुत पसंद है इन सब को यह कैसे पसंद आ गई है मैंने कहा नहीं यह बिल्कुल आवरेज है दीदी तुम यह फोटो एक बार दिखाओ या सो बार डिसिजन तुमने जब तक तुम्हारे साथ मैं हूना तब तक तुम्हें कोई कुछ नी कहने वाला है टेंशन मतलो और मैं यह तो चला गया मेरे प्लैंड का क्या होगा देखो अगर लड़का तुम्हें पसंद आ जाए तो शर्माना मत तुम्हें देखकर मैं हसूंगी और तुम मुझे देखकर हसना ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है छोड़ो हे कम से कम हसो तो सही बच्चों तुम सब बाहर जाकर थे लो हाँ ठीक है चलो जो देख कार्तिक लड़की आ गए देख लो नहीं पसंद आई एक बार लड़की को देखकर तो कहो मैंने कहाना नहीं पसंद आई दीदी मैंने इसी लड़की से प्यार किया है तो कहें दू कि तुम्हें लड़की पसंद नहीं है क्या तुम भी ना दीदी बच गया इसे मुझे पर शक नहीं हुआ मामा आपने घर पर इसी लड़की की फोटो दिखाई थी मतलब फोटो में कुछ और दिख रहे थी यहां तो कुछ और ही दिख रही काफी फोटो जनिक फेस है इसका मेरी तो लॉट्री लग गई लड़के को देखो लड़के को घर दिखाना बेटा जाओ हाई अपने आपको समझते क्या हो तुम तुमें जरा भी शर्म नहीं आती पर इसमें शर्मानी के क्या बात है देखो अंजान मत बनो, मुझसे प्यार व्यार की विकार की बातेंग करके तुम यहां लड़की देखने आ गए देखो, मुझे पता नहीं था कि तुम यहां रहती हो, मैंने सोचा यहां आकर फॉमली तुम्हें देखकर रिजेक्ट कर दूँगा और चला जाऊंगा हर लड़की के साथ घूमते हो न तुम, अरेंज मैरे जैसी चीज़ को भी नहीं छोड़ा तुमने तुम्हारा लप एट फॉर्स साइट कितनी लड़कियों के साथ हुआ है, तुम्हें तो याद भी नहीं होगा न ये तुम क्या कह रही हो इतने दिनों से तुम मेरे पीछे पीछे घूम रहे थे और आज मेरे घर भी पहुंचके कैसे इंसान हो तुम वहां क्या चल रहा है देखना होगा अच्छी लगी ना मेरी बाद कॉलेज में टाइम पास के बहाने मेरे पीछे घूमते रहे और अब यहां सेंट लगाकर अच्छे से तयार होकर मेरे घर भी चले आए ए उपर वाले इन दोनों को दूरी रखना है अगर आप चाहें तो थोड़ी देर बाद अच्छा मोहरत है उसमें रिष्टा पक्का कर दीजिए हमारा ओके है हे तुम ये क्या कह रही हो हमें पसंद है ना डैग एक बार भाई से तूपूछ लो डैग मैं कह रही हूना आपसे ये कारति के जिंदिकी का सवाल है कारति को लड़की सच में बहुत पसंद है अगर उसे ओके है तो आपको भी ओके है ना अगर वह करता है तो आपका क्या दिसिजिन है अमें भी बहुत खुशे होगी, तुम एक बार नंदू से पूछ लो. मैं अभी नंदू से पूछ कर आती हूँ. आजा. ममी जी, और में पूछ कर आती हूँ आप बैठी. टीक है, शादी के पहले ही तुम ऐसी हरकते कर रहे हो? पता नहीं तुम शादी के बाद कैसी कैसी हरकत ने करोगे विल यू जश्ट अप कबसे बकवास बाते किये जा रही हो शकल से जितनी खूबसूरत और क्यूट लगती हो उतनी ही दिमाग से कम हो क्या कहा तुमने जो कहना था कह दिया असल में तुम्हारी जैसे लोग तुम्हें समझ नहीं आ रहा मैं तुम्हें पसंद नहीं करती तुम भी मुझे पसंद नहीं हो लंदू को लड़का पसंद है अगर हमारी शादी होई तुम्हें दूद में जहर मिला कर तुम्हें विला दूँगी अगर तुम मेरी पतनी बनी तो वोई दूद पीकर मर जाओंगा तो फिर जाकर कह दो कि ये रिष्टा तुम्हें मन्जूर नहीं है मैं क्यों बोलो तुम जाकर बोलो डाड को बुरा लगेगा अच्छा तुम्हारे डाड को बुरा लगेगा और मेरे डाड क्या नाचेंगे तुम दोरों को टेंशन लेन की तरह थे हैं ये काम मेरा है अरे मुझे पर छोड़ दो ना इसे भी पसंद नहीं है तुझे भी पसंद नहीं है तो मैं बात करता हूँ ना मेरी बात तो सुनो मामा तुम्हें पसंद नहीं तुम्हें पसंद ना इसे पसंद ना तुम्हें पसंद ना मुझे पसंद तो तुम दोरों की फेमिली से मैं बात करता हूँ मामा सुनो तो मैं सबसेट कर दूँँ या कर रहे हो नंदू नंदू मुझे तो ऐसे लगा जैसे वक्त थम गया है उस दिन जब मैंने उसे प्रपोस किया था वही मॉमेंट बार बार मेरे दिमाग में आ रहा था और सबसे बड़ा ट्विस्ट मेरे पापा ने ले दे कर नंदू से ही मेरी एंगेजमेंट फिक्स कर दी इसी को कहते हैं मिरे कल क्या कहां? एंगेजमेंट फिक्स हो गई मैंने भी नहीं सोचा पर डाड में सदनली ओके कर दिया और उनके डिसिजन्स हमेशा बिलकुल सही होते हैं मुझे मेरे पापा के डिसिजन्स पे हमेशा डाउट था बट ही इस दी अल्टमेट फैमिली तो अच्छी है बस ये लड़का ही टेढ़ा है वो स्वीट और सौर कॉंबिनेशन है इसके केस में मुझे जरा पर क्लारिटी नहीं मिल पा रही मुझे तो पूरी क्लारिटी मिल गई है अब तो ये शादी होकर ही रहेगी किसी भी तरह ये शादी को रोकना होगा चाहे कुछ भी हो जाए कुछ भी हो जाए, ननदू मेरी लाइफ से कभी भी माइनस नहीं हो सकती कार्थि, मैं भी पार्टी मिस्ने करना चाहता, पार्टी ठीक है, क्या बात है, यह हो इना बात अच्छा सुनो, हमारी engagement की बात किसी से मत करना हाँ ठीक है, नहीं कहूंगी मैं नहीं चाहती सबको ये बात पता चले अरे हाँ मुझे बात ये है कि सब कुछ बहुत चल्दी हो गया हमें भी पता नहीं चला जो अब बहुत अच्छा होगा हाई नंदू हाई नंदू हे नंदू, meet my friends दर्श प्रवीन, शिवा, विजय मेरी फ्यांसी थोड़ी ज़्यादा शर्मीली है इसलिए उसके तरफ से हाई तुम सबको हमारी शादी में जरूर आना होगा हाई नंदू, सासुमा और ससुर जी को मेरा नमस्ते कह देना ठीक है, बाई नंदू, कितनी लखी है ना जस लड़के से प्यार हुआ, उसी से शादी हो रही है कितनी गंबी सब्जी है क्या हुआ, आपको पता है उसने क्लास में आज क्या किया कौन? वही मॉम, कार्थिक ओ, दमाची ऐसा क्यों कह रही हो? ऐसा क्या किया उसने? वो अपने फ्रेंड्स को लेकर मेरी क्लास में आ गया था सबको कह रहा था, ये मेरी फ्यांसे है क्या कह रहा था? अपनी फ्यांसे कह रहा था अरे बबरे, इतनी बड़ी बात कह दी अच्छा हुआ, उसने ये नहीं कहा कि तुम दोनों शादी करने वाले हो अच्छे क्या काम है? कहां है? उनके पास पहुचने पर मेरे कंदों पर हाथ रखते हसना होगा कोई गरबर तो नहीं होगा मैं जैसा कहती हूँ ऐसा करो आरे ज्यादा बोलेगा तो मार खाएगा इतना क्लोस फ्रेंड है कि हम दोनों साथ मिलकर एक्जाम्स की तियारी कर रहे है कभी-कभी देर हो जाती है तो ये रात को मेरे घर ही रुख जाता है और इतना ही नहीं कभी-कभी मैं भी इसके घर स्टे करती हूँ इवनिंग शोज और नाइट शोज देखने तो हम अकसर चले जाते हैं इसका नाम क्या था तुम्हारा नाम क्या है आप लोग ही बता दीजे इनका नाम क्या है इनका नाम कार्थिक है ओ, कार्थिक भूल गई थी, सॉरी नाइस नेम मेरे कंठों पर हाथ रख्के बात करो भरे, ये क्या कर रहा है इसने तो बड़ा शौक दे दिया यार ये सब तो नॉर्मल बात है देख लेना शारी से पहले वो मुझसे प्यार ज़रूर करने लगेगी अब दिखाता है क्या यार से मा डालूंगा नमस्ते साथ आप जाहिए सर मैं देख लूंगा श्राइब है नमस्ते कैसे आप बहुत बड़िया सुनो चंदू डिक्की में फलों कि टोकरी यह लेयो किसकी टोकरी फलों कि टोकरी लेयो कोई byत नहीं हमारे नौकर लेयेंगे अरे अपना काम है इसमें शरम केसी ले आएगा जो लेओ ठीक है यह फ़लों की टोगरी कहा है कार्थिक अंकल को अपना घर को दिखाएगा जाओ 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 अंदर देखेंगे ना आईए ना यह बुआ करूं यह दादा दादी का रूम यह हमारे ममी पापा का रूम और यह हमारा क्यों को एक नंबर की डेविले हमेशा पढ़ने के लिए कहती रहती है अगर कोई उसके रूम में जाए तो बहुत चिलाती है वह अब मैं आ गया हूं ना देखना अब कुछ नहीं होगा अब बच्छों हाँ जड़ा मेरे लिए एक गलास पानी लाना मैं लाओंगा मैं लाओंगा मैं जा रहा हूं तुम क्यों नहीं गए जल्दी जाओ वो गया है ना मैं दो गलास पानी पियोंगा खिनू दो गलास पानी लाना पता है तुम्हारी बुआ ने हमें यहां देख लिया तो वो क्या सोचेगी क्या, क्या सोचेगी? वो सोचेगी तुम मुझे इस रूम में ले आये हो ओ नहीं, तब तो क्लास पर भी घर पर ही करा देगी शी, जल्दी जाता हूं मैं देखें तो ये तिल ग्लास पर है या वहां पर है पता नहीं ये दाग है या तिल है हे, यहां क्या कर रहे हूँ, नाइस ड्रेस, तो मेरे कमरे में क्या से घुसे, वो, अंकल ने घर देखने के लिए कहा, इसलिए, देख लिया ना, देखा तो नहीं, अभी तक पूरा नहीं देखा, कोई जरूरत भी नहीं है, अब निकलो यहां से, निकलो, ओके, ओके, ड्रेस तो बहुत अच्छी है, लेकिन वो तिल अभी तक है, या अब चला गया, तुम्हें, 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 एक खिलाडी के रूप में, मैं चाहूंगा, कि हर भारतिय स्वस्थ और चुस्थ रहे, तंबाकु स्वस्थ और तंदुरुस्ती को नुकसान पहुचाता है, सभी तंबाकु पदार खतरनाक और घातक है, अगर आप स्वस्थ और तंदुरुस्थ रहना चाहते हैं, तो तंबाकु से दूर रहे, मैं रहता हूँ, आपको भी रहना चाहिए, आईए, तंबाकु के मसाला हमारे देश की बहुत बड़ी समस्या है इンका सेवन मू के कैंसर का प्रमुख कारण है इस मरी इसको जीव का कैंसर है और हमें इसका ध्वनी यंत्र निकालना पड़ा अब सब भगवान के उपर है रेखा की जीव और निचला जबड़ा हमें निकालना पड़ा तम बाकु परिवारों को पुजार देता है है क्रिकेट में चल रहा कितने सालों से नहीं देखा तो बेटा कौन खेल रहा है इंडिया अउस्ट्रेलिया ओ हो हो इंडिया के कितुने विकेट गए इंडिया के दो विकेट गिरें पर फिर से लगादी है प्रक चलो जाओ यहां से, वांटिड फिल्म के सलमान का लुग मत दो, चलो जाओ, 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 इतना सा पिद्डी और तेवर देखा तुमारे, चल जाओ, सुनिए मामजी, आपके मामजी कुछ जादा ही कर रहे है, अब आप हैंडल करोगे या मैं ही हैंडल करूँ घर पर क्या हो रहा है यह जाने बेना सब बिजी हो गए दरसल डाड अगर कुछ हो गया तो इसे समभाले का कौन कभी सोजा है तुम्हें तुम्हें कितनी बार समझा है लेकिन भेजे में कुछ गुस्ता ही नहीं लगता है कार्तिक ने फिर कोई लफडा किया है इस पॉइंट का जॉइंट ढूंड कर उसे फसाना चाहिए देख क्या रहे हो डॉक्टर अंकल को फोन करो जीजा जी को तकलिप क्यों दे रहे हो जीजा जी कोई प्रॉब्लम कोई खास बात नहीं बोलो ना 15 साल के बाद दुबई से मैं सिफ आपके लिए तो लौटकर आया हूँ और आपके चहरे पे इतनी परिशानी बताओ ना क्या बात है इस प्रॉब्लम को तुम सॉल्व कर सकते हो आप बोलिये तो मैं सब सॉल्व कर दूँआ दरसल दो दिनों से हमारे टिंकु ने हमारे टिंकु ने सूसू नहीं जाकर उठा लो ना बस यही प्रॉब्लम थी आपकी चिल लगे चा हुआ मेरे भाई में एक स्पेशल क्वालिटी है अगर यह किसी भी बच्चे को उठा ले तो वो सुसू कर देता है अब अरे चंदू इस बच्चे को अपने साथ लेकर जाना ज़रा दादा जी मुझे उठाओ चलो चलो आचलो ने ने उठाओ उठाओ उठाना पड़ेगा अच् खाना तैयार है आप सब आठेश शरू कीजिए हम बाद में आजाते हैं ठीक है आइए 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 अचलो फ़ी और रोवी को पहले से जानता हूँ आरे आइइए अंटी हम दोनों कितने कंबाइन स्टडी से ईव्डिंग शोव नाइट शोव नजाने कितना क्या-क्या गड़ा बटाएं बहुत पाक्यों तक हम कंदो पर हाथ रखकर बात नहीं करते हमेंख prag required है ना रवी बताओ बताओ इन है नंदु मेरी बहन की तरह है जीजु एहां रवी कार्थिक को लाया यां ठीक है तो आज से तुम मेरे पैट क्या पार एक एयारा सत्तौता अगर डॉगी कहूं तो परप्रोबल्लम है चलेगा वेरी कॉपड लेहरा हुआ ता हूँ अज यहां आप भी लीजे आजाओ रवीम बैठो बैठो शर्माओ मत यहां बैठो बेटा अरे कोई बात नहीं आणटी मैं यहां बैठ जाता हूं इतने अच्छे दोस्त हूं हम बहुत अच्छे दोस्त हैं इटियट आओ बैठो कार्तिक बैंगन की सबसी ट्राय करो ना नंदुने बनाई है वैसे तो मुझे बैंगन के नाम से नफरत है पर अगर नंदुने बनाई है तो मैं ट्राय करूंगा देखा मॉम घर बर ये पिल्कुल खाता नहीं है रवी मुझे ज़रा एक केला देना क्या टीस्ट है? खाना खाने के बद फ्रूट कापने वो नहीं वो नहीं जो बगल में निशान वाला है न वो तिल जैसा तिल वाला क्यों? निशान वाले केले बहुत स्वीट होते हैं और स्वीट होने के साथ साथ बहुत अच्छे होते हैं मुझे पसंद है बैंगन की सबजी तो अच्छी है पर जरा इस दिल जैसे निशान को देखो मुझे यही बहुत पसंद है वाट क्या हो अब मुझसे क्या पूछ रही है इससे पूछे इसने मुझे टीबल के नीचे से लात मारी आपकी बहुत पास्ट है नंदू खाना तो खा कर जा बेटा क्यों भाग रहे हो अब मजी शोट उतार कर क्यों घूम रहे हो यह क्या हाल बना रखा है हुँँँँँद अब बच्चे की तरह नहीं एक हाथी की तरह सुषुपी आज़ता है अगर आपके पास को शिर्ट हो तो बेटा चरन अलमारी सिन को एक शिर्ट लाए थैंक यू फॉक कमें आपके अपाय कर्मीक्राव भाट अच्छाव यह वह बहुत अच्छा बाइव जिद्धू बाइव पाइव ज़ो बाइव फालो है कालो के अट गष्टी अच्छे वह हमने इंदो और मदो की शादी करवाई थी ना उसके पापा ने गुंडो को भेज कर हमारे फ्लैट को तहस तहस कर दिया और उन लोगों ने हमें भी बहुत मालाकार दिख तेरा फोटो लेकर तुझे ढूंड रहे हैं तुझे जबल के रहना ये तुम मुझे कहां ले आया हो वहाँ देखिया अंकल आपकी बेटी कितनी खुश है आप देख रहे हैं आपको तो आपकी बेटी की खुशी चाहिए ना ये मान, सम्मान, सोसाइटी, स्टेटरस, इज़ट, चाहरत इन सब को ज़रा भूल जाएए जरह देखिये उन दोनों को आपकी बेटी को वो लड़का पसंद है तो फिर आप विलन क्यों बन रहे हैं अंकल यहाँ हमें प्यार करने के लिए वक्त नहीं है और आप इतनी नफरत कर रहे हैं आपकी बेटी से प्यार कीजिए अंकल, नफरत नहीं कुछ भी हो अपना मधू तो सेट हो गया है कैसे इंदू के चेककर में उसके डाड़ी ने मधू को घर के अंदर एंट्री भी दे दी और तो और बिजनिस भी प्लान करने वाले है सच में क्या मुझे भी ऐसा चेकपॉट मिलेगा क्या सुरूर मिलेगा यार कार्थिक क्या हो गया तुझे सब सेटल हो रहे हैं यार मैं भी जल्दी नंदू के साथ सेटल होना चाहता हूँ अब उसके बगेर किसी भी काम में मन नहीं लगता अरे हो जाएगा चींचन नहीं लेने का तेरी शादी में हम लोगी जोर शोर से नाचेंगे है तरफिक और जोर बोला है ऐसे नाचने वाल है है वो देखो बबी कि अरह लग रहा है या या थांक यू गल्स हाँ वही तो है यह वाटो टैंकर की तरह था वाइन जैसे कब से हो गया यह पोजो हो? खबन्सार्ट वोग्स वहन सेख़ीजरा वाय वादेख़ीजेश लिची अभल को बात है और द्रास्टिक जेंज या तरुची अपोर आफ्जी इसक्षें अप्टाएं में पती अप्टारस्टिक लडका चेनु नाम का लडका लड़का? चीनु नाम का लड़का. मेरे बगल में रहता है. चीनु के साथ. मैं खाजाओंगा ज़गा. अरे, तो हो क्या गया? अरे, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ. कमान मैं. क्या है दो, काती? हे, नो, लो, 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 लो. अरे दूराट दूराट मुझे मत चूप, दूराट पहले दूराट मैं उस्टाइब का नहीं हूँ है एक्चली करतिक वाट ओट वाट एक्सपें इस दाट हे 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 हो तो मेरी बात नहीं समझ रहे कोई बात में समझ आओ बात ये है कि सिटीज में बॉइस बॉइस की डेटिंग करना एक अहां बात है इने कौन समझ है इसलिए मैंने अपनी बॉड़ी कम कर दी है इसमें बॉड़ी कैसे कम कर दी है एक मिनिट रुको ज़रा क्या किया तुमने बॉड़ी मसल बना रहा हूँ जब हम लिमिट में खाते हैं उसे डाइटिंग कहते है और जब लड़की के साथ घूमते हैं उसे डेटिंग कहते है वकूग अधा कहीं का सारा मूड बिगाड़ दिया चलो दोस्तों चलो अच्छा क्या बात है बोल सुनना वो क्या है न मैं तेरे साथ परस्नल डेटिंग पे जाना चाता हूँ हाल तो कि बखवास करेगा तो यहीं पे तोड़के रख दूँगा जाना यार आजकर के लड़के भी ना कमाल है यार ए तू बाद में फोन कर ला इस दिस कर्तिक मैं किरन बात कर रहा हूँ कौन अरे वही पैरिस ऑक्स बैरिस बार अरे बर्गर वाला किरन याद आया बताओ इंडिया कब आए मैं कोई बर्गर नहीं हूँ यहां कर दो हफते हो गए पताओ कब मिलोगे मैं तो फ्री हूँ तुम बताओ कल तीन बजे फूर्ट फेस्टिवल में कशार आये हम क्या बाते यह तो बड़ा फास्ड है हे जीता तुम यहां क्या कर रहे हो अर मुझे भी हो रही है हाई बेबी दो हफ्ते में शादी है ना बहुत खुशी हो रही होगी मुझे भी हो रही है और इसलिए मैंने तुम्हें एक छोट ऐसा गिफ्ट भेजा है पिक्चर्स देखना तुम्हें अच्छी लगेंगी यू मस्ट अप्रेशियेट माँ टैलेंट कल सुबा चुपचाब मेरे घर पर आ जाना वरना ये सारी पिक्चर्स इंटरनेट पर होंगी समझी फ्रेंड समझकर थोड़ा क्लोस हो गई बढ़ वो ऐसा करेगा ये पता नहीं था कहां है वो खोल रहे आ गई अपनी जाने मन कुछ नहीं बाई गीता के पिक्चर्स तुम्हारे पास है ना वो देदो मैं चला जाऊंगा तो जाने मन ने साले साब को भेजा है अब क्या करें गलत तरीके से फोटो निकालोगे तो ऐसा ही होगा न और ना दू तो वो तो जल्द ही समझ जाओग तंगी देरा है वाँ नाइस दिखाना तो यह बहुत अच्छा लग रहा है बैठिए इसे मैं फेस्बूक में अपलोड करता हूँ येस अब देखना कमेंट पर कमेंट रहेंगे I'll get something to eat here किरन ने नंदू के साथ सेटिंग करने के लिए बुलाया है ये अच्छा है फाल तो मैं हाँ बोलकर फस गया क्यों कमेट किया मैंने हाई किरन हे वाट्सप ब्रो किरन का दोस्त ये है हाँ बैठो ये कहां गई ओके अच्छा नंदू ये कारतिक है अब इसे धक्कत जरूर लगेगा अच्छली हम नमस्ते जी नमस्ते नंदू एक सेल्फी कारतिक इस दी ओनली फ्रेंड इन इंडिया एक दिन में दोस्ती हो गई फ्रेंड बोले तो कारतिक, कारतिक बोले तो फ्रेंड रिली किरन, ये लड़की तुम्हारे लिए सही नहीं है मैं जानती थी, ये यहां आएगा तो सिर्फ गढ़बर होगी ये लड़की को तुम पहले से जानते हो I love her मैं प्यार करता हूँ उससे नहीं, one side love No, two side love तुम मुझे पर गुस्सा हो, इसलिए ऐसा कह रही हो न Hello, तुम्हारे उपर उसको कैसे गुस्सा आएगा? किरन, don't listen to him तुम तो उससे शादी करना चाहते हो न वहां से यहां, इसलिए तो आया हूँ मैं तुम अपने मान की करो, मुझे भी वह पसंद है पर मुझे पसंद नहीं है तुम्हें पसंद क्यों नहीं है? पर घर के बड़ों को भी मानना होगा इसलिए तो तुम्हें बुलाया है, तुम्हें मानना होगा या कहा, मुझे मानना होगा इसकी engagement अल्रेडी हो चुके है बता है इसने हलो तुम topic मत बदलो इस परसनल परसनल कह रही है यार पागल हो शादी की कबर परसनल होती है लड़किया तो होती है ऐसी है उपर से हस्ती रहती है लेकिन अंदर सारा गुस्सा भरा हुआ रहता है excuse me देखिये मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ मैडम मैं लड़कियों की बात कर रहा हूँ मेरे कहने का ये मतलब है कि हाई कार्टिक तुम यहां कैसे हाई शीला मैं जरब दो मिनिट परसनल मैटर डिसकस कर रहा हूँ तुम तरह वहां बैठो की प्लीज उसी की बात कर रहे हो ना तो वो यहां क्यों नहीं बैठ सकती शीला आओ यहां बैठो तुम कुछ बोलो ना रे मैं क्या बोलू या बता है शीला ये तुम से पहचान दिखा कर तुम्हारी शादी थोड़ने की कोशिश कर रहा है अच्छा मतलब किरन शीला से प्यार करता है कार्तिक कभी ऐसा नहीं करेगा मैंने कार्तिक को डेट प्रपोस करने की बात उसे हग करने की बात ये सबी बाते किरन को पहले ही बता दी लगता है गेम ओवर हो गया तुम्हें हग करने माला ये कार्तिक है क्या अच्छा इसलिए मना करने को कह रहे हो तेरी दोस्ती को हाथ जोड़ता हूँ शादी के बाद मिलता हूँ चलो यहां से चलो ना बाई मुझे लगा कि वो तुमसे प्यार करता है शीला के साथ मैं कोई डेट पर नहीं गया था तुम यह चिगन बहुत पसंद है न यह लो यह यह ऐसा क्यों कर रही हो वुड़ भी बता देती तो यह confusion होता ही न हीना मैं क्यों बताऊ क्या है नर्डो तुम्हारी प्रॉब्लेम क्या है तुम मुझे पसंद नहीं यही मेरी प्रॉब्लेम है Day 1 से तुम्हारी manipulations देख रही हूँ मेरी feeling की कोई कदर नहीं तुम्हें तुम जानते हो तुम मुझे पसंद नहीं फिर भे इस किस्से को शाथ ही तक ले आये हो तुम मुझे पसंद नहीं करती इसका एक reason तुम मुझे बताओ तुम्हें पसंद करने लाएक कुछ तो हो पियार करने के reasons नहीं होते सिर्फ emotions होते हैं लेकिन ना पसंद करने के reasons जरूर होने चाहिए सौ हैं लेकिन तुम्हें बताने की मुझे जरूरत नहीं अच्छा मुझे बताने की जरूरत नहीं है तुम्हें पता है उतना ही काफी है मैं तो बेवकूफ हूँ ना ये reasons, logics इनके बारे में बात करके कोई पायदा नहीं मैंने डाट से तुम्हारे बारे में पहले नहीं बताया मुझसे बड़ी गलती होगी पर देड नहीं हुई, अभी जाकर बताती हूँ नंदू, नंदू, मेरी बात तो सुनो नंदू, प्लीज ये सीरियल तो मैंने पहले नहीं देखा मॉम, डाट का फोन स्विच ओफ आ रहा है कहां है वो, वो उपर फ्रेंड्स के साथ है डिस्टरब करने को मना किया है आज किसी भी हालत में डाट को अपने मन की बात बतानी है डाट पोटबहाँ कीजो लगन की काथी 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 मोरा लगन की काथी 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 बोरा लग्ज वाच हरु तै को कितने दिए चिल एगरुट सुपी तर रहा जै वाच आए है सबस्थपली सबस्थपली सबस्थ आए है हट्पी बादी हुआ हाँ हाँ यही है मेरा दामाद मेरी फूर से बच्ची को यही शादी करके ले जाने वाला है यही मेरी तरफ से उसके लिए बेस्ट किफ्ट है दोवारी तरह लविंग फादर उसकी जिन्दगी में आया नंदू वाकई बहुत लखी है अरे नंदू कहां लखी है नंदू जैसी लड़की इसके यहां पैदा हुई है इसका लख है सच है यार मैं ही लखी हूँ इस फेस्बुक जनरेशन में मेरी बातों को एहमियत दे कर मेरे भरोसे पर एक अंजान आदमी से शादी करने के लिए तयार हो गई इससे ज्यादा और क्या चाहिए बताओ सही का कॉंग्रेर्स नंदू तुम्हारी शादी की बात कर रहा था लड़का बहुत यह अच्छा है बेटा तुम्हारे पिताजी ने लाखों में से ढूंड कर निकाला है डेफिनेटली इस फिट फॉर यो आपने इपना फोन की स्विश ओफ कर दिया है ओ फ्रेंड्स आया है न जस्ट गोइंग ओन कुछ अर्जंट है क्या आपसे बात करने का मान कर रहा था बताओ बिटा कुछ नहीं बाई बाई बिटा नंदू इस वक्त यह पूछना सही है के नहीं मैंने जानता अर्यो हंड्रेट परसंट हैपी अबाउट कार्थिक तुन तुमारी और नंदू की बाद हमेशा सही होती है ऐसा तुम ही न मुझे बताया था ऐसे वो तो खुशी है उसे क्या हुआ पर पता नहीं उसे मैं क्यों पसंद नहीं ये तु क्या बात कर रहा है नंदू मुझे पसंद नहीं करती हैसा आपने डाड से कहने वाली है क्या कहा अब तक वो बता चुकी होगी कार्थिक नंदू के फादर का फोन है अगर तुम फ्री हो तो मुझे दो मिनिट बात करनी है बोली अंकल नंदू ने तुम्हेरे बारे में सब कुछ बता दिया है कार्तिक सुन रहे हो ना अहां अंकल बताईए I am very happy कार्तिक नंदू ने कहा है you are the best कार्तिक अंकल नंदू ने उसके दाड़ से कुछ भी नहीं कहा डाड अगर आप happy हैं तो मैं हमेशा happy रहूँगी ये फोन क्यों नहीं उठा रही है नंदू ए गुड नाइट गुड नाइट इतनी सुबह गुड नाइट किसली है मॉम ये गुड नाइट मेरा नहीं है खल रात कार्थिक ने फोन किया तुम्हें गुड नाइट कहने के लिए कार्थिक sorry आउंटी आपको disturb किया नहीं नहीं बोलो बेटा कुछ नहीं आउंटी नंदू फोन नहीं उठा रही थी तो शाहिद सो गई होगी मैं उसे उठा दू नहीं नहीं कोई बात नहीं आउंटी आउंटी आप मेरे तरफ से गुड नाइट कह देंगी उसे ठीक है आउंटी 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 अभी उसे डिस्टब मन्त कीजिए कल सुभे बोल दीजिए तुम्हारा कितना खयाल रखता है गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग वैसे ये गुड मॉनिंग मेरा नहीं है कार्थिक ने फोन करके गुड मॉनिंग बोलने को कहा है हलो मुझे तुम से मिलना है शौर दंदू एनिटाइम कहां तुम्हें कैसे पता कि मैं तुम्हारे लिए सही लड़की हूँ इस बात का मुझे कोई शक नहीं है नंदू पर जो लड़की तुमसे इतनी नफरत करती है तुम उससे इतना प्यार कैसे कर सकते हो मेरा प्यार तुम्हें समझ में नहीं आएगा नंदू उसे समझने के लिए एक लाइफ टाइम भी कम पड़ेगी तुम्हें कितना ओवर कॉन्फिडेंस है कार्थिक लाइफ में सीरिसनिस नहीं है न आज की तारीक में लव से ज़दा सीरियस और क्या हो सकता है नंदू तुम्हारी फालतो की फिलॉसपी मुझे नहीं चाहिए पर अगर तुमने कहा कि तुम्हारे प्यार को समझने के लिए एक लाइफ टाइम भी कम पड़ेगा तो मैं डिजग्री करती हूँ मैं आज शाम छे बजे तक तुम्हारे साथ रहूँगी देखते हैं क्या पता चलता है वाव, that's great, ये तो सच में बहुत अची बात है पर एक शर्ट पर तुम मुझे तुम्हारी पीछे गुमने वाले लड़के की तरह नहीं तुम्हारे डाड ने सिलेक्ट कियो हुए लड़की की तरह ट्रेट करोगी ओके, not a big deal ओसम, great, let's go मैं तुम्हारी बाइक पर नहीं आऊँगी ठीक है, तो फिर कार मारे साथ फोर वीलर में भी नहीं बैठूँगी मार क्या कारतिक ठीक है, नंदू, तुम जैसा कहोगी वैसा होगा एक्सक्यूज मी वान मिनिट डिलिवरी वॉर्ड कहाँ है? फर्स फ्लो राइट साइट थैंक यू यहां लेकर क्यों आये हो? बताता हूँ मैं बस अभी आया, नंदू वान मिनिट पापा, क्या हुआ? लड़का हुआ है बेटा मेरा प्यार तुम्हारे लिए इतना ही पवित्र है, नंदू पता नहीं था तुम्हें कैसे बताओं इसलिए मैं तुम्हें यहां लेकर आया हूँ मैं अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ कि तुम्हारे बिना मेरी लाइफ का कोई मकसद नहीं क्या था ये सब अब मुझे भी फील करना पड़ेगा कोई और लड़की ज़रूर इंप्रेस हो जाती पर मैं नहीं कार्तिक हलो कि क्या प्रॉब्लिम है ठीक से खड़े नहीं हो सकते किससे बात कर रही हो नंदू? तुमसे ही अरे मैंने क्या किया तुमने तो कहा तुम्हें टू विलर फोर विलर नहीं चाहिए इसलिए देखो ये सिक्स विलर है अब ये तो ठीक है ना? अरे मैंने तुमने तुमने ये नंदना ये नहीं गिरेगी ये बिलकुल नहीं गिरेगी तुम मेरे साथ मत आओ क्यों? अब क्या हुआ? पबलिक में कोई ऐसे भी हेव करता है मैंने क्या किया? ये गुस्सा, ये नफरत, ये द्वेश सब प्यार में बदल जाता है ए रोक, रोक बाई, ये ये न वो आखेर तुम्हें हुआ क्या है? मेरा पीस अफ माइंड खत्म हो चुका है ठीक है? तो फिर चलो मंदिर चलते हैं तुम्हारा पीस अफ माइंड वापस आ जाएगा इतनी देर में तुमने ये पहली अच्छी बात कही है चलो बेहन होने वाले पती के साथ पहली बार मंदिर आई हो भगवान के लिए फूल तो ले लो होने वाले पती के साथ? वाह आप तो सच में सूपर हो सूपर उस तरफ पहले इसे रीज़ेगी तुम भी दो बेचा मंदिर में भी शाथ नहीं रह सकते मैं जब तुम्हारे साथ होता हूँ तो सुर्फ तुम्हारे साथ होता हूँ मुझे आक्टिंग करने नहीं आती अब रहने भी दो वैसे भी छे बच चुके हैं मैं चलती हूँ नंदू मुझे तुमसे कुछ कहना है जल्दी कहो यहां कॉइन डालकर अगर कोई मननत मांगो तो वो जरूर पूरी हो जाती है लेकिन यह साथ करना या ना करना ये तो अलग बात है पर ये च्छे घंटे जो मैंने तुम्हारे साथ बिताए हैं नंदू ये च्छे घंटे हमेशा मेरे साथ रहेंगे लगता मैंने जिंदगी में कुछ हासल कर लिया है हमेशा तुम्हारे साथ रहने की मननत मैं ये मन्नत मांगती हूँ कि तुम्हारी मन्नत पूरी नहो आजओरी नहो, लुम्हारी मन्नत पूरी नहों falar ALग। अब कभी मुझसे मिलने की कोशिश कीने तो देख लेना नंदू उसके साथ तो ऐसा ही होना चाहिए था अरे उसने मुझसे पंगल यह तो और क्या होगा और क्या हाँ यस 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 क्या थे ऐसे आंके दिखाएगा तो डर जांगा हाँ सुनो मेरे मामा तुम्हें पैचानते हैं क्या नहीं यार कभी दिखा नहीं ठीक है काम करना यह लो ट्राफिक पुलिस खड़ी है फिर भी सिगनल तोड रहे हो नमस्ते सर आ नमस्ते क्या है जी वो अरे बताओ ना क्या है एकदम सुपब है जैसा काव ऐसे ही करूंगा क्या काव उसने जो करने वाले हो वो भी नहीं बोल रहा है तुम भी नहीं बता रहे हो इसने इसे क्यों अरे नाग तोड डाली उसने आरा हो चंदु भाई यह मेरे पास क्यों आरा है मुझे क्या देख रहे हो जाओ पकरो उसे पकरो जल्दी से वो ऐसा ही कुछ भी पूछे बताना मत क्या सब अपने प्लान के हिसाब से हुआ है एए एए सुन Wal day नमस्ते साब कौन था रहे हो वो कौन था मुझे नहीं पता तेरा नाम क्या दो अThe एरा नाम वो जानता है लेकिन तुह उसका नाम नहीं जानता हुर में तेरी बात मान लूं तभी कबी पता होते वह बूलना पड़ता है अच्छा हाँ चल अब जल्दी से बोल दे बेटा What to do, what not to do सर, मुझे सच में नहीं पता था वो कौन था अगर तुझे पता नहीं है कि वो कौन था तो दूर से तू इस तरह इस तरह हाथ क्यों हिला रहा था उल्लू के पठे उसने मुझे दूर से हाथ दिखाया मुझे लगा, शायद वो मुझे जानता है तो मैंने भी हाथ दिखा दिया कि हाँ अरे सर, यह इतनी बात है ठीक है, दूर से तुने हाथ हिला दिया लेकिन पास आकर क्या बोला उसने उसने कहा कि ऐसा ही पूछे तो कुछ बोलना मत मैं भी किसी से नहीं बोलूँगा जो तू मुझे बोलेगा चल जल्दी से बोल दे वो तुझे इतना अच्छा लगता है चल मेरे लिए बता दे अब अपनी मा की कसम खाकर बोल जो उसने तुसे बोला था अरे प्रभू यह क्या है सर, डंडा किसली है मैं जाओं सर, जल भाग जा मैं जाओं सर, जल भाग जा, मेरे कपड़े इसके कपड़े ला कर द। तेंकिया बज़रा है यह मेरा सेलफ़ून बज़रा है किसका फोन है पता नहीं सर यह कोई अन्नोन नंबर है फोन उठाए स्पीकर अन कर उससे बात कर अलो भाई आपको छोड़ दिया क्या अब बस अभी छोड़ी रहे है मुझे बहुत मारा क्या इतना ज्यादा नहीं मारा तुमने क्या कहा था आपने जैसा कहा उस ऐसा को गोल चोड़ी पर जिंदा गार देगा इसके कपड़े ले लो सर मेरा यह कीब कीजिए वह कौने में नहीं जालता सर सर मुझे छोड़ दूं अगर तुझे छोड़ दिया वो मुझे नहीं मिलेगा मुझे उसका पता लगान इसे ले जाओ और पुली स्टेशन का हर काम करवाओ अच्छे थे अरे कार्तिक यहां तुझा यहां दिया है आज इन्होंने बुलाया है ओ सूपब हाइम कार्तिक जी बोली लास्ट विक मैंने एक बुग दी थी मुझे आज बुलाया है ओ प्लीज आप बैठिये ओके घू क्यों नहीं पसंदाएगा इस्क्यूज मी सर आपको अंदर बुलाया है मैं एसेट हम यह अपने क्या लिखा है क्या है यह ओट बायोग्रफी है यह नाशनल जोग्रफी आई डून अनिस्टाइड अ मतलब जादा तर मेरी जोनीज और मेरा एक्सपीरियेंस इसे फैंटास् आपको एक कॉपी भेज तूँगा डिल क्लोस अं दरसल समझ गया आपके लिए ब्लाक और वाइट कॉपी नहीं रखेंगे समर स्पेशल है तो सिर्फ आपके लिए कलर कॉपीज रखेंगे वो भी दो नहीं एक्चुली मैं रेमिनेरेशन की बात कर रहा था आप रुक बताओ मेरी राइटिंग वाल्यू क्या है मैं अभी तक कमर्शल नहीं हुआ हूँ सर पर मैं कमर्शल हूँ लेकिन जब मैं तुम्हें देखता हूँ तो ऐसा लगता है तुम्हें वो राइटर वाली बात है राइटर्स के वर्ड में तुम बहुत आगे तक जाओगे चलो काम करें तुम अपकमिंग राइटर हो तुम्हारी अगली बुग भी मैं पब्लिश करूँगा जितना मांगोगी उतना दूँगा अगर डील मंजूर हो तो इस एग्रीमेंट पर साइन कर देना डील क्लोज ये क्या भाईया बिना देखे अगरीमेंट पर साइन कर दिया मैंने अगरीमेंट पर पचास अजार लिखा था अटलीस यू शुड निगोशियेट नूँ मैं इंसानों की ऐमियत रखता हूँ काग्जों की नहीं थैंक यू सर इतनी मैनत करके सिर्फ पचीस हजार रुपे डाड से कहता तो कम से कम पचास हजार रुपे दे दे पार्टी करने के लिए मैंने आज तक पापा से पैसे लिए हैं मेरे सारे खर्चों के लिए बर ये मेरी पहली कमाई है इससे मैं नंदू के लिए गिफ्ट लूँगा She is really special to me क्या खरीदेगा? हाई अरे, अज़ना सप्राइज हाई कारतिक हाई अंकल हाई गुड़नाइट कहने आये हो? नहीं आउंटी, एक्चली मैं नंदू के लिए एक गिफ्ट लेकर आया हूँ फिर से शुरू हो गया गिफ्ट लाए? क्या है इस बॉक्स में? अंटी, बताना थोड़ा मुश्किल है, पर दिखा जरूर सकता हूँ उपर टेरेस पर चले? अच्छा नंदू, तुम भी चलो ना? प्लीज चलो चलो, सब चलो नंदू, तुम भी चलो कौन सा सप्राइज है? क्या के प्लाई हो बेटा? एक मिनट आउंटी इस युनिवर्स में कुछ बिलियन स्टार्स और ग्रे हैं पर उन में से बहुत कम ऐसे हैं जिनके नाम है मैंने इंटरनेशनल स्टार एजनसी फोन करके उन में से एक स्टार का नाम रखा है सच में, कौन सा स्टार है वो? पर इतनी स्टार्स में से कैसे देखेगा वो? वही बता रहा हूँ जरा उस स्टार को देखिए इस दुनिया में अंधेरा होने से पहले सबसे पहला स्टार वही उभरता है आज से उस स्टार का नाम है नंदना वाँ, सूपा इस ओ इस स्टार को नंदना का नाम देने पर इस स्टार एजनसी ने दिया हوا सेटिफिकट हज से उस स्टार का नाम नंदना है च्छा पात! तुमने बहुत अच्छा गाम किया है थांक यू बहुत प्यारा गेफट थांक यू वेरी मच इसके SIX का कोई INDIE नहीं मेरी पूरी फैमिली को मैनिपुलेट कर लिया है मैं नीचे जा रहे हूँ मैंने खा मैं नीचे जा रहे हूँ मुझे देखने दो कितनों प्यारा लो प्रसाद हे नंदू तुमने बताए निए मेरा गिफ्ट टुहें कैसा लगा इसमें बताने जैसा क्या है? दिन में दिखता नहीं, हाथों से छू नहीं सकते और साथ में लेकर जा नहीं सकते कमाल का गिफ्ट दिया है तुमने? पर वो हमेशा हमारे साथ रह जाता है, हमारे जाने की बाद भी जाने की बाद? और तुम्हें अपने आज की कोई फिक्र नहीं है मुझे तो ऐसे ही प्यार करने आता है नंदू ये देखो तुम्हारा स्टार सर्टिफिकेट, देखो तो सही दो दिन बाद हमारी शादी है जब से मैंने तुम्हें पहली बार देखा है तब से तुमसे प्यार कर रहा हूँ मैं जिन्दगी भर तुम्हारा ख्याल रखूँगा प्लीज ट्रस्ट मी नंदू तुम जूट बोल रहे हो आई रून केर तुम पागल तो नहीं हो गई हो प्यार का मतलब क्या पता भी है तुम्हें तुम्हें प्यार करना आता ही नहीं है तुम्हें मेरे प्यार का अंदाजा भी नहीं है मैं तुम्हें वहाँ देख रहा हूं नंदू तुम्हारी नफरत को नजर अंदास करके मैं तुमसे प्यार कर रहा हूँ इसलिए ये रिष्टा आप तक है मुझसे नफरत करती हो तो घरवालों से कहती क्यों नहीं उन्हें मायूस नहीं देख सकती अब तुम्हारे हातों में और मेरे हातों में कुछ नहीं है आई लव यू फोरेवर एंड एवर नंदू तुम चाहे हा कहो या ना कहो मैं तुमसे प्यार करता रहूँगा शादी के मंडब पे मिलते हैं नंदू बाई ये कारतिक तुम्हें पसंद नहीं आता नंदू अब मैं क्या करू जिससे तुम मझे पसंद करोगी अब ये यहां क्या कर रहा है इसके साथ तो अपना पुराना हिसाथ किताब बाकी है चल रहे कैसा है रहे हिरा देखो मैं अभी दूसरे टेंशन में हूँ यहां से निकल जाओ मैं तुमसे कह रहा हूँ यहां से निकल जाओ हाई उसके मॉबाइल में जो लड़की है उसका सॉलिड है कर वो पन्स कर दो सॉलि यहां पूख़वड़़ब थे हुआ है कर दो यहां कर दो न एक है झाल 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 सब्सक्राइब करें बहुत अच्छी है यह वाली अच्छी लगेगी इस काट का कलर कॉंबिनेशन बहुत यह अच्छा लगा एना क्या हुआ अच्छा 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 होता चल्व आओ चल्दी आओ ये लो, बहुत क्यूट लग रही हो, विट-विट, मुझे फोटो कीचने दूँ ओके ओकी नंदू नंदू तुम्हारा फोन कारतिक है हभाँ अज़का भूल ऐ ये लग्विड़ु हें पांगल है नंदू नंदू zaj एह पांप जाने से पहर शे निए हुआ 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 है आप लोग यहां हमें देखके तुम्हारे होश क्योड़ गए है इंस्पेक्टर साथ करने आये हैं मर्डर के साथ इंस्पेक्टर शायद आपको घलत फहमी हुई है कमिश्टर मेरे बहुत अच्छे दोस्त है बात करवाऊं क्या उनसे कल रात आपके बेटे ने जो जो नाम के आदमी की पिटाई की और आज सुभा वो हॉस्पिटल में मर गया मर गया? मरते वक्त उसने स्टेट्मेंट दी है और उसमें तुम्हें अपनी मौत का जिम्मेदार ठेराया है कार्थिक मुर्डर कैसे कर सकता है? ये क्या मामला है कार्थिक? डाड ऐसी कोई बात नहीं है सर आप जरा मेरे साथ आईए प्लीज तू मिनिट्स प्लीज तुम लोग यहां हो और कार्थिक को अरेस्ट करने के लिए बाहर पोलिस आई है दरसल वो अंजाने में हुआ था सर मैंने सोचा नहीं था कि वो मर जाएगा आप चाहें जितने सेक्शन्स लगा लीजे सर बस आधी घंटे के लिए रुप जाएए प्लीज बाकी की बाते मेरे लॉयर आकर आपसे करेंगे प्लीज सर मुझे समझने की कोशिश कीजिए प्लीज सर हेल्प मी आउट नंदू सर अगर ये शादी नहीं हुई तो मैं जेल में रहूं या बाहर रहूं सब एक ही है सर नंदू डाड कुछ कीजिए डाड प्लीज पैसे देकर कुछ मैनेज कीजिए डाड मेरे लिए एक फेवर प्लीज डाड ये क्या किया मॉम आप भी डाड को समझाईया न वो आपकी बात मानेंगे मेरी कोई गलती नहीं है डाड तुझ में तो पहले से ही अकल नहीं है क्या किया तुने कम से कम उस लड़की के बारे में तो सुचा होता है इंस्पेक्टर इसे यहां से ले जाए ये डाड मैं बेल भी नहीं करवाऊंगा कोई संबंद नहीं है इससे इसने जो किया यहीं भुकते मुझे पहले ही पता था यह लड़का ठीक नहीं है शुक्र है मेरे घर वालों की आखें खुल गई नंदू प्लीज ट्राइटो अंडरस्टैंड मैंने नहीं सोचा था कि वो मर जाएगा आप तो तुम खुश हो ना अब तो तुम खुश होना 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 अब तो तो तुम खुश होना अब तो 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 त इमेल पर भी प्यार कर लेते हैं अपनों की खुशी ज़्यादा माइने रखती है दिन में बहका करें गर में सुकुना बहार करार ये क्या है सिले भून वाली थी खुशी रूम में वो आब दली छटे हुए थे बादर आ गई दिदी का है उपर कमरे में मैंने सोचा मैं ये बुक उसको दू जिससे मैं प्यार करता हूँ खेर अब ये बुक तो मुस बर्ड वाली मैडम को देना खीक है सर दिदी कबुतर उडाने वाले सर ने आपको ये बुक देने के लिए का है हाई लेला मजनू भाई दिदी इस बुक का हर बनना कोई पेज नहीं है ये मेरी और नंदू की यादे हैं ये कहानी है मेरी और नंदू की मेरी और नंदू की पहली उस मुलाकात से मैं शुरू करता हूँ उसकी पहली जलक से ही मुझे उससे प्यार हो गया और हमारी ये किताब शुरू हो गई आजादी की उड़ान भरते वक्त मैंने समझा मेरी जिन्दगी की आखरी उड़ान वही है इंडिपेंटेंस टे पर मैंने उसे दोबारा देखा उस दिन नंदु को भी पता नहीं था उस नंधी लड़की के गाल पर उसके होटों से पहला किस मेरे लिए सारी दुनिया प्यार में डूब गई किसमत का खेल ऐसा रहा कि आखर हम मिल ही गए और हमारा रिष्टा तैह हो गया हम दोनों के बीच सिर्फ लड़क पन रहा नंदु, सासुमा और ससुर जी को मेरा नमस्ते कहना मत भूलना ठीक है प्यार करने का सही मतलब है कि प्यार करने की पूरी आजादी को हासल करना नंदु को आजादी सिर्फ मेरे प्यार में ही मिल सकती है अगर मेरा जीना है तो वो सिर्फ तुम्हारे लिए है नंदू नहीं तो इस प्यार का कोई मतलब नहीं मुझे तो ऐसे ही प्यार करना आता है जब भी मैं तुम्हारे साथ होता हूँ तो मैं सिर्फ मैं ही होता हूँ मैं आक्टिंग नहीं कर सकता I love you forever and ever नंदू Dad, मुझे कार्थिक चाहिए अचली मेरे दोस्त ने बेल अरेंज की कोई बात नहीं, तुम बाहर तो आगए न, चलो चलते हैं क्या अंकल? नंदू से शादी करने के लिए अंकल, मुझे पर मुझे केस है अंकल मुझे करने वाला आपकी बेटी का पती कैसे? कोई कुछ भी सोचे, तुम हमें बहुत पसंद आगए हो करती चलो, चलते हैं मैं चाहता हूं अंकल, आप एक बार मेरे पापा से बात कर ले वो पहले ही मुझे पर गुस्ता है और वो शादी के लिए तयार भी नहीं है वो नहीं मानेंगे असल में ऐसे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है मैंने तुम्हारे पापा से बात की, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है अब तक तुनको आजाना चाहिए था ये लो, वो आ गए आईए कार्तिक टेंशन में था कि आप शादी के लिए नहीं मानेंगे डाड, आक्चली वो सॉरी बेटा, उससे में हाथ उट गया तुम्हारे कहने पर मैनेज कर लेता तो अच्छा होता है पर कोई बात नहीं तेरी शादी नंदू से ही होगी, घर चल डाड, मुझे लगता नंदू के लिए मैं सूटबल हूँ ही नहीं ये क्या कह रहा है, तु तु नंदू से ही शादी करना चाहता था ना बेटा तुम तो नंदू से प्यार करते थे प्यार नहीं अंकल, दूर से देखकर मुझे वो अच्छे लगी थी पर पास जाकर समझा कि वो मेरे लिए बनी ही नहीं फिर ही क्या रहे हैं अंकल ऐसा कुछ नहीं है नंदू तो बहुत अच्छी है सारी बैड कॉलिटी इस तो मुझ में मुझे मैं ही नहीं मैं उसकी हर चोटी बात पर इरिटेट होता रहता हूँ ऐसे में ना वो खुश रहेगी ना मैं खुश रहूंगा और हम दोनों सफर होते रहेंगे अंकल मेरे जैसा लड़का नंदू के लिए बिलकुल ठीक नहीं है प्लीज समझने की कोशिश कीजिए कोई बात नहीं कार्थिक तुमसे शादी के बाद नंदू सब एड़ेस्ट कर लेगी हम सब तो नंदू? नंदू ये हम दोणों को शादी करने को कह रहे है एक्लीस तुम तो कहो यह शादी नहीं हो सकती मुझ से शादी कर लो कार्थिक प्लीज मुझसे शादी कर लो कार्टिक नंदू क्या है ये याद है तुम्हें ट्राफिक सिग्नल से भाग कर जब तुम मुझे प्रॉपोस करने के लिए आये थे मुझे आज तक उस बारे में पता नहीं था कार्टिक जब तुमने कहा कि तुम मुझे हमेशा खुश देखना चाहते हो मैं तब भी समझ नहीं पाए कि तुम्हारा प्यार कितना गहरा है मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी खुशी के लिए तुम मुझे से अलग होने को तयार हो जाओगे ये क्या किया तुमने और इस वक्त भी तो तुम मेरे खुशी के लिए खुद हारने को तयार हो तुम्हारे बिना मैं कहीं भी खुश नहीं रह पाऊंगी कार्टिक प्लीज मुझे छोड़ के मत जाओ I love you कि अधियो ते तो कि अधियो कि अधियो कि अधियो मॉडर्ण की एक्टिंग सिर्फ तुम ही कर सकते हो हम नहीं कर सकते है तुम्हारी सोच कितनी मचोड है मैं पता नहीं है अब तो तुम इनन्दू से शादी करने में इतराज नहीं है हम लोग शादी के तैयारिया करते हैं तुम दोनों बाते करो ठीक है चलो चलो I am really happy कार्टिक तुम्हारे लिए surprise gift लाई है अले आखे बन करो नो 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 वे लीज़ कमान ओके ठीक है आखे खुलना मत ओके नंदू कहां हो तुम्हारे वेट वेट अम कमिंग रेड़ी रेड़ी वान तू त्री ना ओपन वाव वाव रियली क्यूट यह उड़ क्यू नहीं रहे तुमने इनने फ्रीडम जो दे दी है इसलिए यह है लैला मजनू वो बर्ड्स वाली लड़की तुम ही हो I can't believe this यह बात तुमने पहले क्यों नहीं बताई मैं कैसे बताती मेरे कमरे में तुमने नहीं देखा मतलब यह तुम्हारे कमरे में ही थे Of course